अलो डोस्तो आपका स्वागत हैं NG Info Channel में आज डोस्तो डुब्लिकेट मोबाइल चार्जर और USB के बारे में आपको बताना चाहूंगा कि डुब्लिकेट मोबाइल चार्जर और USB केबल को कैसे पहचाने तो डोस्तो आप जब भी मार्केट में कोई नया मोबाइल चार्जर खरिदने के लिए जाते हैं या फिर ओनलाइन खरिदते हैं तो सबसे पहले यह देखना चाहिए कि डुकानदार ने जो कुछ भी मोबाइल चार्जर बताया है तो वह चार्जर डुब्लिकेट है या ओरिजनल उससे चेक करने के लिए सबसे पहले आपको उस चार्जर के कॉर्णर को ज़रू देखना है अगर उसका कॉर्णर बड़ा है तो वह नकली या डुब्लिकेट चार्जर है तो अगर आप उसके USB पोर्ट में डेटा केबल कनेक करते हैं तो वह ज्यादा फिट तरीके से होगा या फिर एकदम धिला होगा जो खिचने पर निकल जाएगा आप उसे नॉर्मल तरीके से कनेक नहीं कर पाओगे और इसके अलावा आपको डुब्लिकेट चार्जर में कॉर्णर से कट देखने को मिलेगा जो ओरिदनल चार्जर में ऐसा कट नहीं देखने को मिलेगा ओरिदनल चार्जर में अच्छी फिनिसिंग देखने को मिल जाती तो इस तरह से original charger का पटा लगा सकते हैं दूसरा तरीका अगर दोस्तों duplicate data cable को जानना हो तो आप अपने phone में उस data cable को connect करें और वहां connect वाली जगबर अगर आपको space देखने को मिलती है तो वह duplicate data cable है original data cable में बिल्कुल भी space नहीं रती है duplicate USB data cable का connecting point वहां थोड़ी बड़ी size का देखने को मिलेगा और original data cable का connecting point perfect size वाला होगा duplicate data cable में उसका connecting point size में बड़ा होने की वज़े से mobile connect करने पर थोड़ा सा gap दिखने को मिलेगा तीसरा तरीका original USB cable में आपको यह symbol दिखने को मिल जाता है जबकि duplicate USB data cable में यह symbol आपको दिखने को नहीं मिलेगा अगर आपको दिखने को मिलता भी है तो यह symbol perfect size का नहीं बना होता original charger में यह symbol आपको perfect size में देखने को मिल जाता है चौठा तरीका USB data cable original है या duplicate यहाँ पैचानने के लिए उस data cable को आप band करके देख सकते है यानि के मोड के देख सकते है अगर original USB data cable होगा तो ज्यादा मोडने पर वह सिधा हो जाएगा और वहाँ थोड़ा सा hard भी होता है duplicate USB data cable को मोडने पर वहाँ आसानी से मोड जाएगा और duplicate data cable की quality नरम होती है और original charger का adapter duplicate charger से वज़न में थोड़ा बारी होता है तो दोस्तो इस तरिके से आप original mobile charger और USB data cable को पैचन सकते हैं तो दोस्तो उम्मिद रखता हो कि यहाँ जानकारी आपको कुछ काम आएगी अगर यहाँ जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे like, share और channel को subscribe कर लिजेगा साथ में bell icon को भी प्रेस कर लिजेगा ताकि नई वीडियो आने पर आपको टोर्ण मिल सेगे आप सब का धन्यवाद